हलो एवरीवन वेल्कम बेक टू माई चैनल काना मैथ कोचिंग चैप्टर नमबर वान एक्सराइज 1.1 कोशन नमबर 8 लेट्स टार्ट वेरिफाई ए ए माइनस बी कि A plus B for the flowing value of A and B यह कहते हैं कि A minus minus B is equal to A plus B क्या दोनों equal है यह वली चाइड होती हैं left hand side और यह वली साइड होती है right hand side इसे हम बोलते हैं left hand side इसे हम बोलते हैं right hand side अगर यह कर देंगे कि यह ह्यान लेकिन हमें पहले फ양न करनी पर रैड्याइब फिर हमको हम्ह Ideal को drives हल आए यह तो पलिए फ visto फन कलेते हैं से फोटेंज़ कर दो Adding हो पहले ल्वें कृला थे पहले लिखेंगे क्या Dep guitars left hand side में A, A minus B, A क्या है 21, minus B क्या है, minus 18, अब क्या दिया हुए, 21, minus minus, plus, यानी 18, 21 और 18 कितने हो जाएंगे, 39, left hand side का total आया, 39, अब निकाल लेते हैं, right hand side, है न, right hand side में क्या दिया हुए, हमारे को, A plus B, A कितना है, 21, A की value 21, B की value कितनी है, 18, दोनों को क्या कर देंगे, at 39, it means left hand side और right hand side दोनों क्या है, equal है, ठीक है, left hand side and right hand side दोनों क्या हो जाएंगे, equal हो गए, ठीक है, next part है, A की value दियो ही है, firstly हम क्या right करेंगे, LHS, है न, left hand side, क्या है, A minus minus B, A है 118, minus minus B, यानि, minus में 120, minus B means minus लगा के, B की value लिखनी है, ठीक है, 118, minus minus plus 125, इनको क्या कर देंगे, अब add कर देंगे, 85, 13 का 3, carry 1, 2 and 1, 3 and 1, 4, 1 and 1, 2, 243, अब क्या करना है, RHS करना है, RHS क्या दिया हुए, A plus में B, RHS है, A plus में B, अब A कितना है, 118, और ये 125, तो 18 और 125, 243, यानि, LHS और RHS दोनों ही क्या है, इक्वल है, ठीक है, नेक्स दिया हुए, थर्ड पार्ट, वही, LHS राइट करेंगे पहले, पता लगाना है, हमको दोनों इक्वल है, यानि, LHS में A minus minus B था न, A की वैल्यू 75 देऊ है, देखिए, और B की वैल्यू कितनी देऊ है, 84, तो क्या करना है, हमारे को 75, minus plus is equal to, क्या हो जाएगा, 75 और 84 को क्या करना है, shape 15, 159 हो गया, अब क्या करना है, RHS, RHS में A plus B है, तो 75 प्लस 84 को क्या करना है हमी एड करना है तो कितना हो जाएगा 159 हो जाएगा ठीक है अब LHS और RHS दोनों क्या है इक्वल है इसके बाद next पार्ट जो है इसमें भी ऐसे ही करना है LHS is equal to A minus minus B हो जाएगा A की value 28 दियो है देखिए B की value क्या दियो है 11 दोनों को क्या करना है माइनस माइनस प्लस एड कर देंगे कितना आगया 39 आगया अब RHS देख लेते हैं एक बार RHS में क्या दिया हुए A plus B यानि 28 प्लस में 11 39 ये भी LHS और RHS दोनों क्या है इक्वल है तो सभी के LHS और RHS क्या हुए इक्वल हुए अगर कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज कमेंट करके बताएं और इससे रिलेटेट कोई भी कोशन आप मुने मुझ से पूछना है तो प्लीज कमेंट करिए और अगर इस चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिए मेरी चैनल को वीडियो अच्छी लगे है तो प्लीज लाइक पी जरूर करिएगा थैंक यू